नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं सूर्य rashi parivartan प्रभाव को लेकर। 17 अगस्त 2021 प्रातः तीन बजकर के बयालीस मिनट पर भुवन भास्कर अपनी वर्तमान जल तत्वीय राशि कर्क राशि को छोड़कर अपनी मूल त्रिकोण राशि सिंह राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। सिंह राशि में सूर्य का यह गोचर 17 सितंबर 2021 की प्रातः तक जारी रहेगा। मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आत्मा के कारक, पिता के कारक, पद प्रतिष्ठा, उच्च सरकारी नौकरी, मान सम्मान के कारक सूर्य क्या प्रभाव लेकर के आ रहे हैं, क्योंकि यह गोचर बेहद खास होने वाला है। बेहद खास क्यों? क्योंकि पहले तो सूर्य का अपनी स्वराशि में होना, 17 सितंबर को सूर्य rashi parivartan करेंगे और 14 सितंबर को देवगुरु बृहस्पति वक्र अवस्था में मकर राशि में आएंगे। यानी सूर्य की दृष्टि 14 सितंबर सूर्य पर गुरु की दृष्टि या गुरु सूर्य का आमने सामने का दृष्टि संबंध 14 सितंबर 2021 तक जारी रहने वाला है। गुरु और सूर्य की दृष्टि को ज्योतिष शास्त्र में बेहद श्रेष्ठ दृष्टि संबंध माना गया है। यह दृष्टि और विशेषकर जब सूर्य स्वराशि के हों और उस पर गुरु की दृष्टि पड़ जाए तो कहना ही नहीं, अत्यंत श्रेष्ठ होगा। तो वो कौन सी राशियां हैं जिनके लिए यह गोचर बेहद बेहद श्रेष्ठ फल प्रदायक है और किन राशियों को स्वास्थ्य के मामले में, क्योंकि सूर्य को हार्ट, हृदय से संबंधित कहा गया है, हार्ट अटैक इत्यादि में विशेष सूर्य का संबंध होता है, तो किन राशियों को विशेष रूप से इस गोचर काल के दौरान सावधान रहना है, क्योंकि अगर सूर्य का प्रभाव आपके जीवन पर पड़ रहा हो तो आप अपने जीवन के हर क्षेत्र में उच्च सफलता हासिल करते हैं। और वहीं जब सूर्य कमजोर हो, सूर्य खराब स्थिति में हो, तो मान सम्मान की हानि, पिता के साथ मतभेद, कार्यस्थल पर बॉस के साथ मतभेद, नेत्र पीड़ा, सबसे ज्यादा मान हानि का सामना करना पड़ता है। चलिए प्रारंभ करते हैं सूर्य का यह गोचर प्रत्येक राशि के लिए। प्रिय दर्शकों, प्रारंभ में ही मैं आपको बता दूं कि यह राशिफल मैं आपके चंद्र राशि के आधार पर आपको बताने जा रहा हूं, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि या चंद्र राशि है, उसी के आधार पर इस राशिफल को आप देखिए। सबसे पहले बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए सूर्य का यह गोचर पंचम में होने जा रहा है। अब पंचमस्थ सूर्य कुछ मामलों में आपको दिक्कत तो लाएंगे, देंगे, लेकिन ये स्वगृही हैं और सर्वाधिक कारक ग्रह माने जाते हैं मेष राशि के लिए। तो पंचमस्थ सूर्य जो कि गुरु की दृष्टि से दृष्ट, यहीं पर मंगल और बुध भी हैं, लेकिन मूलतः देखा जाए तो मंगल का साथ इनको मिल रहा है, गुरु की दृष्टि मिल रही है। यह गोचर आपके लिए उत्तमोत्तम स्थिति को लेकर के आ रहा है। यह एक प्रकार का राजयोग ही सिद्ध हो रहा है आपके लिए, खूब सफलता मिलेगी। मानसिक, शारीरिक, सामाजिक, बौद्धिक हर क्षेत्र में आपके जो निर्णय लेने की आपकी जो क्षमता है वो और विलक्षण हो जाएगी। यह गोचर आपके लिए पदोन्नति लेकर के आ रहा है। यह गोचर आपके ज्ञान में वृद्धि लेकर के आ रहा है। विद्यार्थियों के लिए यह गोचर अत्यंत श्रेष्ठ होने वाला है। परंतु ये सदैव की भांति आपको बताना होगा कि वो महिलाएं जो गर्भावस्था के दौर में हैं और मेष राशि की हैं, उनको सतर्क और सावधान रहना होगा, क्योंकि गर्भ भाव में सूर्य का गोचर होना थोड़ी सी परेशानी उत्पन्न करता है। तो बस उन्हीं को थोड़ा ध्यान रखना है। लेकिन नौकरी की तैयारी कर रहे वो सभी विद्यार्थी, विद्यार्थियों के लिए यह गोचर अत्यंत श्रेष्ठ है। सूर्य को भी पृथकताजन्य ग्रह कहा गया है। हालांकि गुरु की दृष्टि से दृष्ट होने के कारण इनके पृथकत्व में कमी आएगी, पर फिर भी प्रेम संबंध के मामले में थोड़ी गलतफहमी हो सकती है। तो नौकरी पेशा, विद्यार्थी वर्ग, बाकी सभी मेष राशि के जातकों के लिए यह गोचर अत्यंत श्रेष्ठ है। कुछ सामान्य मामलों में मैंने सावधानी रखने के लिए कहा, उसका ख्याल रख लीजिए। भुवन भास्कर की आराधना करते रहिए और पिता का सम्मान करते रहिए। ये कोई उपाय नहीं, आपकी दिनचर्या है। और सूर्य वो एकमात्र ग्रह हैं जो आपकी दिनचर्या से ही ठीक हो जाते हैं। वृषभ के लिए अगर यह गोचर देखें तो चतुर्थ में होने जा रहा है। अब इसे ठीक नहीं कहा जाएगा, क्योंकि सूर्य क्या है तो पृथकताजन्य ग्रह, पृथकता लाते हैं। शनि, सूर्य, राहु, ये सब पृथकताजन्य ग्रह हैं। अब ये पृथक कराएंगे तो यहां पर बैठ करके दृष्टि दसम पर डालेंगे। अच्छी सूचना यह है कि गुरु की दृष्टि से दृष्ट होने के कारण जहां जहां ये पृथकता ला सकते हैं, जैसे नौकरी में कुछ परेशानी इत्यादि, तो उन सभी जगहों पर गुरु की दृष्टि पड़ जाने के कारण, और चूंकि ये स्वराशि के हैं तो निर्मल स्थिति बन जाती है, तो बचाएंगे। फिर भी मां की सेहत का ख्याल रखिएगा, पिता के साथ अनबन न हो इस बात का ख्याल रखिएगा, और कहीं ना कहीं आपके स्वास्थ्य में इस गोचर काल के दौरान थोड़ी गिरावट हो सकती है। सो स्वास्थ्य का भी आपको ख्याल रखना होगा और सबसे ज्यादा जरूरी है खान पान पर ध्यान रखना। अब देखिए अच्छाई क्या है, समाज में हर क्षेत्र में आपको पहचान मिलेगी और राजकीय कार्यों में विशेष उन्नति की संभावना है। व्यापारी हैं तो व्यापार में विशेष लाभ की स्थिति दिखाई पड़ रही है। वो सभी सरकारी कार्य जो वृषभ राशि के जातकों का रुका हुआ था उन्हें पूर्ण करने के लिए ये उचित अवसर होगा, क्योंकि सूर्य स्वराशि के हैं, गुरु की दृष्टि से दृष्ट हैं। आपके थोड़े से प्रयत्नों से आपको संपूर्ण सफलता मिलेगी। तो कुछ मामूली सावधानियों को रख लीजिए। माँ की सेहत का ख्याल रखिए, घर में कलह का वातावरण न हो इस बात का ख्याल रखिए, विनम्रता प्रगट प्रकट करिए, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए। बाकी यह गोचर भूमि, भवन, वाहन, हर प्रकार के सुखों को लेकर क्या रहा है। जरूरत पड़ने पर मित्रों से भी आपको मदद मिलेगी। उपाय के तौर पर बस भुवन भास्कर की आराधना रविवार को विशेष रूप से मैं जो अर्घ्य उनको प्रदान करवाया करता हूं आपसे वो करिए और साथ ही साथ पिता का सम्मान खूब करिए तो यह गोचर उत्तम होगा आपके लिए। मिथुन के लिए यह गोचर देखा जाए तो पराक्रम में होने जा रहा है। पराक्रमपति का पराक्रम में गोचर करना, वो भी गुरु की दृष्टि से दृष्ट होकर के, ये कहना नहीं कि अगर उच्च सरकारी नौकरी के लिए आप प्रयत्न कर रहे विद्यार्थी हैं तो आप दुगने जोश के साथ लग जाइए, क्योंकि सफलता अब आपके दरवाजे पर नहीं, घर के भीतर आ गई है। अब आपको कदम आगे बढ़ाना है। यह गोचर आपके लिए हर प्रकार से बढ़िया है, केवल आपको प्रयत्न करना है और सफलता मिलेगी। देखा जाए तो दाम्पत्य जीवन सुखद, नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन बहुत बढ़िया, हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी, हर क्षेत्र में आपका पहचान बढ़ेगा, उन्नति की संभावना जबरदस्त। व्यापारियों के लिए बहुत बढ़िया रहने वाला है समय, व्यापार में जबरदस्त सफलता मिलेगी। सरकारी जितने भी काम हैं उनके लिए भी देखा जाए तो यह गोचर बहुत बढ़िया, सारे सभी के सभी सरकारी कार्य आपके बनते दिखाई पड़ रहे हैं। और जो लोग नौकरी पेशा है उनके लिए तो खैर अच्छा ही है ही, जो नौकरी के लिए प्रयत्नशील है उनके लिए बहुत बढ़िया। सेना, मिलिट्री, पुलिस, इनसे संबंधित जितनी भी भर्तियां होती हैं, नौकरी इत्यादि, इन सबों के लिए तो अगर आप प्रयत्न कर रहे हैं तो यह उत्तम समय है। आप बस जोश के साथ लगे रहिए, सफलता मिलेगी। मिथुन राशि के जातकों के लिए सूर्य का यह गोचर अत्यंत श्रेष्ठ दिखाई पड़ रहा है हर क्षेत्र में। बस शर्त इतनी कि प्रयत्न करना होगा, भाग्य आपके साथ रहेगा, जो काम हाथ मिलेंगे सफलता मिलेगी। सूर्य को अर्घ्य प्रदान करिए, सूर्य की आराधना करिए और पिता का सम्मान करिए, दूसरा कुछ नहीं। कर्क के लिए यह गोचर द्वितीय भाव में है, स्वगृही है सूर्य, अतः समाज में आपकी वाणी का लोग लोहा मानेंगे, लेकिन घर में आपकी वाणी से लोग नाराज होंगे। क्यों? समाज में भी कुछ वर्ग विशेष आपके बातों में अहंकार को ढूंढेगा। ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा। समाज में भी कुछ वर्ग विशेष, कुछ व्यक्ति विशेष के लोग विशेष आपकी वाणी में केवल और केवल उनको अहंकार दिखाई पड़ेगा, जो कि देखा जाए तो केवल और केवल स्वाभिमान है। विशुद्ध स्वाभिमान की वृद्धि होगी आपकी बातों में, आपके स्वभाव में, सूर्य के द्वितीय में होने से, क्योंकि गुरु की दृष्टि से दृष्ट है। लेकिन लोगों को प्रतीत होगा आपका अभिमान बढ़ा है। घर में लोग कहीं ना कहीं आपकी बातों से चिढ़न महसूस करेंगे। सो आपको जरा बोलने से पहले ये तय करना होगा कि मैं सत्य जो बोल रहा हूं वो कितना कड़वा और कितना मीठा है। सो ये गोचर निसंदेह आपके लिए श्रेष्ठ है, परंतु ये तब श्रेष्ठ है जब आप ये तोल लें कि आपकी वाणी से किसी को कष्ट तो नहीं पहुंच रहा। मधुरता अवश्य लाइए, अन्यथा वाद विवाद तय है। कटुवाणी, और ये कटुवाणी कैसी? सत्यवाणी से लोग अपने आप को अपमानित महसूस करेंगे। आप सत्य बोलेंगे, सामने वाला अपमानित महसूस करेगा, सो विवाद का ये कारण बनने वाला है। गुरु की दृष्टि होने के कारण कोई काट नहीं पाएगा। यह भी जरा सत्य याद रखिएगा कि आपकी बातों में कोई कमी नहीं निकाल पाएगा कि आप गलत बोल रहे हैं, लेकिन तत्क्षण लोग बुरा मानेंगे। विद्यार्थियों के लिए गोचर बहुत बढ़िया, सरकारी नौकरी के लिए बहुत बढ़िया, राजनीति से जुड़े जो लोगों के लिए भी बहुत बढ़िया रहने वाला है। जीवन साथी के स्वास्थ्य का जरा ख्याल रखिएगा। धन संचयन कराने वाला, धन दिलाने वाला, विशेषकर सरकारी लाभ दिलाने वाला, सरकार का कृपा पात्र बनाने वाला यह उत्तम गोचर हर परिस्थिति में आपके लिए अनुकूल है। बस सामान्य कुछ बातों का ख्याल रख लीजिए तो इस उत्तम समय का पूरी तरह से लाभ उठा सकते हैं। पिता का सम्मान, सूर्य को अर्घ्य देना, यही आपके जीवन को श्रेष्ठ और उन्नति देने वाला बनाएगा। सिंह के लिए आपकी राशि पर होने जा रहा है यह गोचर। यहां सूर्य गुरु की दृष्टि से दृष्ट। सीधी सी बात हम कहेंगे कि यह गोचर आपके लिए बढ़िया है। अब सूर्य जब आपकी, चूंकि सूर्य को राशि पर होना चंद्र कुंडली के आधार पर देखें तो ये लग्न में हुए, तो ये बहुत बढ़िया माना गया है। सूर्य को लग्न में कारक माना गया है, लेकिन ये स्वभाव में ऐसा प्रतीत होता है कि सामने वाला बेहद अहंकारी है। वैसे भी सिंह राशि के जातकों को अहंकारी कहा ही जाता है, क्योंकि अपने आप में सबसे ज्यादा ही रहते हैं, बहुत कम बोलना, अपने आप में रहना। तो ये आपके प्रभाव को और ज्यादा विस्तृत करेगा। अब आपको थोड़ा सा चाहिए कि गुरु की दृष्टि से दृष्ट है ये सूर्य, तो अपने व्यवहार को औरों के लिए भी जरा सुलभ करिए, सबके साथ घुलना मिलना ऐसा प्रयत्न करिए। आक्रामकता, अहंकार, इसका त्याग करिए। फिर देखिए, नौकरी पेशा लोगों के लिए बहुत बढ़िया, प्राइवेट सेक्टर हो सरकारी नौकरी में और बढ़िया, राजनीति से जुड़े लोगों के लिए बहुत बढ़िया, विद्यार्थियों के लिए गोचर अत्यंत श्रेष्ठ होगा, हर तरह से बढ़िया। वैवाहिक जीवन में जो थोड़ी बहुत विवाद परेशानी थी उसे बड़ों और बूढ़ों के सहयोग से, जो आपके अभिभावक हैं उनके सहयोग से विवाद का निपटारा होगा। कार्यक्षेत्र में आय की वृद्धि व्यापारियों के लिए बहुत बढ़िया, व्यापार में कई तरह की संभावनाएं आपको दिखाई देने लगेंगी। जो भी कार्य आप हाथ में लेंगे उन कार्यों के चलते आपको विशेष सहज ही ढंग से आपको लाभ होने वाला है। तो सिंह राशि के जातकों के लिए यह गोचर बहुत बढ़िया। अब सूर्य जब आपकी राशि पर हो तो स्वास्थ्य में जैसे बुखार, तप, ये ताप है तो तपन की समस्या होने लगती है, बुखार लगने लगता है, तो जरा इसका ख्याल रखिएगा। सिर दर्द की शिकायत, हालांकि ये सूर्य किसी पापग्रह से दृष्ट नहीं आता, कोई दिक्कत तो नहीं, पर फिर भी सिर दर्द की शिकायत, और घर में छोटे बच्चे हैं तो उनकी आंखों की भी, उनकी आंखों का ख्याल रखना होगा, बहुत ज़्यादा टीवी, मोबाइल इत्यादि से वो दूर रहें। सूर्य की आराधना, पिता का सम्मान, बस यही है उत्तम उपाय, दूसरा कुछ नहीं करना। कन्या राशि के अगर हम जातकों की बात करें तो सूर्य का यह गोचर बारहवें में होने जा रहा है। देखिए सूर्य स्वगृही है, फलस्वरूप चिंता तो आपको भी नहीं करना क्योंकि सूर्य को बारहवें का दोष नहीं होता, ये गुरु की दृष्टि से दृष्ट है, पर फिर भी ये सूर्य कहीं ना कहीं व्यय तो कराएंगे। और मैंने पूर्व में आपको बता रखा है कि सूर्य अगर व्यय कराएं तो व्यय होता कहाँ है, तो अहंकार की पूर्ति के लिए व्यय होता है, सामने वाले को दबाने के लिए, सामने वाले को दिखा देने के लिए कि मैं दिखा के रहूंगा, इसी चीजों पर व्यय होता है। अपने अहंकार को पोषित करने के लिए व्यय होता है। तो ऐसे व्यय पर आपको नियंत्रण रखना होगा। यह गोचर बढ़िया है, सो राजनीति से जुड़े लोगों के लिए बहुत बढ़िया। विदेश जाने में अगर कोई भी सरकारी अड़चन आ रही थी तो वो अड़चन दूर हो जाएगी। यह अत्यंत शुभ है गोचर, यहाँ पर आप विदेश यात्रा कर सकेंगे। आपके स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी मैं इस गोचर को शुभ ही कहूंगा। आंखों का ख्याल रखिएगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य में अगर कोई परेशानी थी तो वो भी बहुत हद तक दूर हो जाएगी। शत्रु आपके शांत हो जाएंगे, व्यय अधिक होगा। कोर्ट कचहरी से संबंधित मसलों में आपका जबरदस्त सफल होना ये तय करा रहा है सूर्य का गोचर। भाई बहन सबसे आपको सहयोग मिलेगा। इस गोचर काल को आप उत्तम समझिए, कहीं चिंता की कोई आवश्यकता नहीं। विशेष करके कोई तकलीफ परेशानी थी तो वो दूर हो जाएगी। तो गुरु की दृष्टि से दृष्टि ये सूर्य हर प्रकार से आपके जीवन में उत्तम स्थिति लेकर के आने वाले हैं। आप बस सतर्क और सावधान होकर के कोई नया विवाद, कोई नई लड़ाई, कोई नई परेशानी मत पालिए। बाकी यह गोचर अच्छा है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए और पिता का सम्मान करिए। यह गोचर हर प्रकार से आपको लाभ देगा। हम वहीं इस गोचर को अगर तुला के लिए देखें तो यह लाभ में होने जा रहा है। आप जानते हैं कि सूर्य को लाभ में अति विशिष्ट कारक कहा गया। ये चंद्र कुंडली की बात चल रही है, तो चंद्र कुंडली से अगर देखें तो आपके लाभ में सूर्य का गोचर होना अति विशिष्ट कारक बनकर के गुरु की दृष्टि से दृष्ट होना, ये हर क्षेत्र से धनागमन कराने वाले होते हैं। केवल हम एक क्षेत्र की बात ना करें कि नौकरी से आएगा या व्यापार से आएगा या राजनीति से आएगा, हर क्षेत्र से यह गोचर आपके लिए शुभ प्रभाव लाने वाला है, आर्थिक लाभ जबरदस्त कराने वाला है। नकारात्मक प्रभाव इसका बस इतना ही होता है कि वो गर्भवती जो महिलाएं हैं उनके गर्भ में थोड़ी परेशानी आ सकती है, क्योंकि मैंने बताया सूर्य पृथकता, जन्य ग्रह पृथकता लाते हैं, तो संतान की सेहत या गर्भगत जो संतान है उसकी सेहत में परेशानी, प्रेम में भी तनाव की स्थिति उत्पन्न होती है, थोड़ी सी परेशानी यही हो सकती है। बाकी प्रेम में भी क्या होगा, अहंकार के चलते ना आप झुकने को तैयार, ना सामने वाला झुकने को तैयार, बस अहंकार, और इसी अहंकार में प्रेम संबंध टूट जाता है। व्यवसायियों के लिए बढ़िया है, कोई नया व्यवसाय प्रारंभ करने की सोच रहे हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं, बहुत बढ़िया। सूर्य सरकारी चीजों के कारक हैं, तो सरकार से जुड़ी जितनी भी चीजें हैं, अगर उनसे कहीं लाभ की बात है तो वो लाभ, सभी तरह के लाभ तुला राशि को प्राप्त होगा। सभी तरह के लाभ तुला राशि को प्राप्त होगा, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं। तो तुला राशि के जातकों के लिए यह गोचर बहुत बढ़िया है। भुवन भास्कर की आराधना, भुवन भास्कर को अर्घ्य देना, पिता का सम्मान करना, इतना कर लीजिए, बाकी आपको कुछ नहीं सोचना। वृश्चिक के लिए अगर हम देखें तो यह गोचर दसम में होने जा रहा है। सूर्य खुद की राशि में जब संचरण कर रहे हैं गुरु की दृष्टि से दृष्ट, तो देखा जाए तो हर तरह से दसवें का गोचर, चूंकि यहाँ पर इनको दिग्बली माना जाता है, बहुत बढ़िया। सबसे पहले तो ये आपके आत्मविश्वास में वृद्धि कराएंगे। दूसरा, कार्यक्षेत्र में आपके द्वारा एक से बढ़कर के एक गजब के साहसिक फैसले लिए जाएंगे जो कि आपके लिए बेहद सफलता का कारण बनने वाले हैं। व्यवसाय के दृष्टिकोण से देखें, नौकरी के दृष्टिकोण से देखें तो ये कम समय, ये काल केवल और केवल उन्नति प्रदायक है। जरूरत पड़ने पर वरिष्ठ जनों से आपको सहयोग मिलेगा, उनका अनुभव आपके काम आने वाला है। माता पिता की सेहत का जरा ख्याल रखिएगा, उनके स्वास्थ्य पर ध्यान रखना आपकी जिम्मेवारी है। पिता के साथ मतभेद न करिए, इस बात का ख्याल रखिए। गुरु और सूर्य के दृष्टि संबंध के कारण भूमि, भवन, वाहन, हर सुख में वृद्धि, नौकरी पेशा है तो कार्यस्थल पर, कार्यक्षेत्र में वृद्धि। यह गोचर वृश्चिक राशि के जातकों के लिए अत्यंत उत्तम है। जो भी सरकारी कार्य आपके रुके हुए थे वो सभी कार्य बेहद आसानी से पूर्ण होते दिखाई पड़ रहे हैं। बस आपको केवल प्रयत्न करना है, काम आपका कोई भी रुकेगा नहीं, हर काम बनता दिख रहा है। तो मैं कह सकता हूं कि वृश्चिक राशि के जातक इस गोचर का पूरी तरह से आनंद लें। यह समय, यह काल आपके हित में है, आपके पक्ष में है। जो काम आप करना चाहते हैं करिए। सूर्य को अर्घ्य देना, भुवन भास्कर को अर्घ्य दीजिए, उनकी आराधना करिए, पिता का सम्मान करिए, बस इतने से ही आपका गोचर अत्यंत श्रेष्ठ हो जाएगा। धनु के लिए अगर हम इस गोचर को देखें तो भाग्य में होने जा रहा है। अब भाग्येश का भाग्य में होना और वो भी गुरु की दृष्टि से दृष्ट महाभाग्यवान योग बन जाता है आपके एक तरह से देखा जाए तो। यह गोचर धनु राशि के जातकों के लिए अब कहें तो अजब सा लगता है कि छप्पर फाड़ करके लाभ देने वाले हैं, लेकिन अब ठीक है भाई, छप्पर फाड़ करके कहिए या जहां से कहिए, हर प्रकार से आपको लाभ मिलने वाला है। पिता के साथ संबंधों में अगर कोई परेशानी आ गई थी वो दूर हो जाएगी। घर का माहौल बहुत बढ़िया, यूं समझ लीजिए कि जो आपको पूछते ना हो वो भी अब पूछेंगे। यह गोचर हर प्रकार से आपको प्रभावित करने वाला है और आपको लाभ देने वाला है, व्यापक लाभ देने वाला है हर फील्ड में। विदेश से धनागमन की संभावना, विदेश यात्रा की सोच रहे हैं तो, तो काम बनेगा। कार्यक्षेत्र में उत्साह बना रहेगा, मान सम्मान बढ़ा बना रहेगा।
मिला जुला करके देखा जाए तो सूर्य का यह गोचर बताने की ज़्यादा आवश्यकता नहीं कि धनु राशि के जातक, वो हर किसी के लिए मैं कह रहा हूं, चाहे आप गृहिणी हो, चाहे आप किसान, नौकरी पेशा हो, व्यापारी वर्ग, हर किसी के लिए यह गोचर केवल और केवल उत्तम है। धनु राशि के जातक इस उत्तम गोचर काल का लाभ उठाएं, कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं। हनुमान जी की आराधना आप कर रहे हैं, करते रहिए। सूर्य को अर्घ्य प्रदान करिए, पिता का सम्मान करिए और यह गोचर आपके लिए श्रेष्ठ सिद्ध होगा। मकर के लिए अगर हम इस गोचर को देखें तो यह गोचर अष्टम में होने जा रहा है। सूर्य को अष्टम का दोष नहीं होता, परंतु आपको सतर्क तो रहना होगा, सावधानी जरूरी है। विशेष करके सूर्य का अष्टम में गोचर करना वो लोग जो हार्ट के रोगी हैं उनके लिए ठीक नहीं है, ये परेशानी लाएगा। हालांकि बहुत बड़ी परेशानी नहीं है, पर सावधानी जरूरी है। वहीं अचानक धन हानि की भी संभावना है। चूंकि गुरु की दृष्टि से दृष्ट है ये सूर्य, फलस्वरूप परेशानियां थोड़ी कम होकर के आएंगी, परंतु आएंगी। आमदनी में भी गिरावट दिखाई पड़ रहा है। परिजनों के मध्य मन मुटाव की स्थिति दिखाई पड़ रही है। आर्थिक स्थिति कुछ हद तक कमजोर दिखाई पड़ रही है, तो आपको जरा सतर्क सावधान रहना होगा। यहाँ हो सकता है ससुराल पक्ष से कलह, पहले जीवन साथी से कलह, फिर ससुराल पक्ष से कलह, और आप अपनी वाणी पर नियंत्रण नहीं रख पाए तो विवाद और बढ़ चढ़ करके होगा। तो सतर्कता कुंभ राशि के मकर राशि के जातकों के लिए बेहद आवश्यक है। सतर्कता में ही आपकी भलाई है। सतर्क रहेंगे तो सुरक्षित रहेंगे। तो सतर्क रह करके ही आगे बढ़िए। कोई भी निर्णय जल्दबाजी में मत लीजिएगा। नौकरी पेशा, व्यापारी वर्ग, मैं दोनों के लिए ठीक नहीं कह रहा हूं। कहीं ना कहीं कुछ अड़चन, परेशानी, बाधा, विघ्न, स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी, जोड़ों में दर्द की शिकायत रहेगी। आपको विशेष रूप से आराधना करना चाहिए। सूर्य की आराधना करिए, पिता का सम्मान करिए और गुड़ का दान, या तो बहते जल में गुड़ प्रवाहित करना रविवार को, या रविवार को गुड़ का दान करना आपके लिए उचित होगा। कुंभ के लिए यह गोचर सप्तम में होने जा रहा है। सूर्य सप्तम में दाम्पत्य में थोड़ा सा परेशानी लाएंगे। गुरु की दृष्टि से दृष्ट होने के कारण बहुत ज्यादा चिंता तो नहीं है, क्योंकि सूर्य की दृष्टि आपकी राशि पर होगी तो निसंदेह इसका प्रभाव दिखाई पड़ेगा आपके स्वभाव में। सूर्य असल में देखा जाए तो बुध जो है व्यक्ति को भद्र बनाते हैं, लेकिन उस भद्रता में भी जो सामने वाला आपको सम्मान देने लगे। एक तो हुआ एक व्यक्ति भद्र है, परंतु उस भद्र व्यक्ति को देखते ही मन में सम्मान उत्पन्न हो जाए, ये सूर्य कराते हैं, गुरु कराते हैं। तो गुरु और सूर्य का ये जो संबंध है, आपके भीतर एक ऐसा आभा उत्पन्न करेंगे कि अनायास लोग आपकी तरफ आकर्षित हों, परंतु आक्रामकता अपने अंदर कम रखिएगा, नियंत्रित रखिएगा, क्योंकि आक्रामकता बढ़ेगी जीवन साथी से, क्योंकि घर से आप परेशान होंगे, जीवन साथी से कलह संभव है। कार्यक्षेत्र में उन्नति है, कोई शुभ समाचार प्राप्त होने वाला है, सामाजिक प्रतिष्ठा, पद, मान सम्मान बढ़ेगा। वैवाहिक जीवन में मतभेद की संभावना साफ दिखाई पड़ रही है। प्रेम संबंध इत्यादि में सब कुछ सामान्य। व्यापारियों के लिए बहुत बढ़िया है दिन। व्यापार में कोई भी सरकारी अड़चन इत्यादि आ रही थी, इसके चलते अगर आपका व्यापार बाधित हो रहा था तो वो सारी अड़चनें दूर हो जाएंगी। व्यापारियों के लिए यह समय उत्तम दिखाई पड़ रहा है। सूर्य की आराधना करिएगा, पिता का सम्मान करिएगा, जीवन साथी का सम्मान करिए, तो यह गोचर आपके लिए भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और आखिरी राशि मीन के लिए यह गोचर बहुत बढ़िया है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। सूर्य राशि से षष्ठ षष्ठ हैं तो थोड़ा सावधान रहिएगा, व्यर्थ के बाद विवाद से बचिएगा। फिर देखा जाए तो यह गोचर बहुत बढ़िया है, आपके व्यक्तित्व में एक साहस भर देंगे, पराक्रम भर देंगे सूर्य। एक ऐसी स्थिति उत्पन्न करेंगे कि चाहे समस्या कितनी भी बड़ी हो, समस्या को आप हाथों हाथ उसका हल ढूंढ निकालेंगे। कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई परेशानी है तो वहां पर आप फैसला आपके पक्ष में। शत्रु तो पराजित होंगे ही होंगे, अप्रत्याशित लाभ, हालांकि अप्रत्याशित व्यय की भी संभावना है, खर्च बढ़ेगा। व्यापारियों को व्यापार में मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन उचित सफलता प्राप्त होगी। जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, जीवन साथी के स्वास्थ्य में थोड़ी गिरावट आएगी, उनके स्वास्थ्य का ख्याल रखना जरूरी है। आपको अपने स्वास्थ्य में भी जोड़ों में दर्द इत्यादि की शिकायत, आंखों में जलन की शिकायत हो सकती है, इसका ख्याल रखना है। किसी को ऋण मत दीजिएगा, कर्ज मत दीजिएगा अगर आप मीन राशि के हैं। स्वतः कर्ज लेने के लिए प्रयत्नशील हैं, बैंक इत्यादि से बात नहीं बन पा रही थी तो अब बनेगी। तो मीन राशि के जातक थोड़ी सी सावधानी, स्वास्थ्य का ख्याल, खान पान का ध्यान रख करके इस गोचर काल को उत्तम बना सकते हैं, बाकी कोई चिंता नहीं। सूर्य, सूर्य भगवान को अर्घ्य प्रदान करिए, भुवन भास्कर को अर्घ्य दीजिए, पिता का सम्मान करते रहिए, चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए सूर्य rashi parivartan का प्रभाव। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।